नमस्कार दोस्तों, तो कई लोगों ने पूछा था या कई मेरे दोस्तों ने पूछा था कि ये कंपनियां अलग-अलग प्रकार की सिरप कैसे बनाती हैं। जैसे कुछ सिरप तो ग्रीन आ जाते हैं या कुछ सिरप रेड आ जाते हैं, इनमें अंतर क्या है, ये कंपनियां अलग-अलग सिरप क्यों बनाती हैं और खांसी कितने प्रकार की होती है और कौन सी खांसी में कौन सा सिरप यूज करना चाहिए। तो दोस्तों आज मैं कुछ ऐसा ही बताने वाला हूँ। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले मैं बताता हूँ कि खांसी आखिर होती क्या है और कितने प्रकार की होती है। दोस्तों खांसी वह होती है जिसकी वजह से हमें कई बार सांस लेने में दिक्कत हो जाती है और हमारे फेफड़ों में रेस्पिरेटरी में इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में दिक्कत होती है और कई बार cuff भी आने लगता है और साथ ही साथ पसलियों में दर्द होने लगता है। जब खांसते हैं तो कई बार पेट में दर्द होने लगता है। तो दोस्तों अगर बात करें हम खांसी की कितने प्रकार की होती है, तो दो टाइप की होती है, वेट cuff और Dry cuff. अगर बात करें दोस्तों वेट cuff की, यानी कि गीली खांसी की, और तो इसमें हमें सबसे पहले दिक्कत होती है गले में और नाक में। नाक से पानी बहने लगता है, गले में इन्फेक्शन सा होने लगता है, हमें हल्का मीठा दर्द होने लगता है, साथ ही साथ फेफड़ों में जकड़न हो जाती है। और जकड़न के साथ ही साथ दोस्तों अगर बात करें तो हमें फीवर भी आ जाती है कई बार अगर ये ज़्यादा हो जाए। और अगर बात करें इसके सिरप की, तो हमें कौन सा सिरप यूज करना चाहिए, यानी कौन सी शीशी लेनी चाहिए, तो हमें टस्क्यू एक्स प्लस वाला सिरप लेना चाहिए, यानी कि जो ग्रीन सिरप आता है वो गीली खांसी के लिए ही आता है, यानी वेट cuff के लिए आता है। गीली खांसी मतलब ग्रीन सिरप, यानी जो ग्रीन टाइप का सिरप बनाती है कंपनियां वो वेट cuff के लिए ही होता है। अगर बात करें दोस्तों सूखी खांसी की, तो ज़्यादातर सूखी खांसी सात परसेंट कोरोना के मरीजों में सूखी खांसी देखी गई है। इसकी वजह से हमारे रेस्पिरेटरी में जलन होने लगती है, यानी कि हमारे सांस नली में जलन होने लगती है बहुत तेज़ से। साथ ही साथ हमें गले में सूजन आ जाती है और पेट में दर्द होने लगता है। जब हम खांसते हैं तो पेट में दर्द भी होने लगता है। अगर बात करें दोस्तों घरेलू नुस्खे की, तो इसमें हम शहद वगैरह भी ले सकते हैं या पीपल की गांठ ले सकते हैं, साथ ही साथ काली मिर्च काली मिर्च भी खा सकते हैं या मुलेठी वगैरह भी खा सकते हैं। अगर बात करें हमें इसके सिरप की, तो हम tusq डी एक्स वाला सिरप दे सकते हैं पेशेंट को। tusq डी एक्स सिरप देने का तरीका है सुबह शाम और दोपहर, दिन में तीन बार पाँच पाँच एम एल गर्म पानी के साथ देना है। अगर बात करें खांसी के परहेज़ की, तो दोस्तों खांसी के परहेज़ हमें विशेषकर ध्यान देना है कि हमें कोई भी चिकनी चीज़ नहीं खानी है, कोई भी ठंडी चीज़ नहीं खानी है और कोई भी सर्दी का मौसम का विशेष ध्यान रखना है और धुएं धूल का विशेषकर ध्यान रखना है। अगर बात करें दोस्तों हम कुछ उसके और खांसी के प्रकार के बारे में, तो एक कुकर खांसी होती है जो कि ज़्यादातर दो साल के बच्चों में होती है। अगर इसके बाद बात करें बच्चों को हमें क्या सिरप देना चाहिए, तो हम कोल्ड माइन वगैरह के सिरप दे सकते हैं। साथ ही साथ हम बच्चों को कुछ एंटीबायोटिक जैसे ओमनिक्स वगैरह भी दे सकते हैं।
और साथ ही साथ ओमनिक्स में कुछ बेटनीसोल ड्रॉप वगैरह भी दे देते हैं अगर बच्चा ठीक ना होए तो बेटनीसोल वगैरह भी दे सकते हैं। हालांकि बेटनीसोल एक स्टेरॉइड है, अगर बच्चा ठीक ना हो, कंडीशन गड़बड़ा जाए, दिक्कत हो रही हो तो आप बेटनीसोल वगैरह यूज कर सकते हैं। अगर बात करें साथ ही साथ कि खांसी बहुत दिनों से पुरानी चल रही है, फेफड़ों में इन्फेक्शन है, तो यह एक अस्थमा का कारण भी हो सकता है और अस्थमा के पेशेंट को भी हो सकती है। अस्थमा के पेशेंट को दोस्तों हम डेरीफाइलिन वगैरह के सिरप दे सकते हैं। साथ ही साथ हम डेरीफाइलिन की टेबलेट भी यूज कर सकते हैं। या कई बार अगर दोस्तों दिक्कत ज़्यादा हो रही है, अगर ज़्यादा cuff आ रहा है अस्थमा के पेशेंट को, उनको चेकअप करा के कम से कम इक्कीस दिन का या तीन महीने का समथिंग कोर्स होता है वो लेना चाहिए और इसका जड़ से इलाज है अस्थमा के पेशेंट का। अगर बात करें दोस्तों अगर क्या क्या गोलियां दे सकते हैं मैं अस्थमा के पेशेंट को, तो हम अस्थालिन फोर एम जी या टू एम जी टेबलेट दे सकते हैं। साथ ही साथ हम दोस्तों बेटनीसोल टेबलेट दे सकते हैं जो कि फोर्ट में भी आती है और नॉर्मल बेटनीसोल भी आती है। और साथ ही साथ दोस्तों इनकी कोल्ड क्यूब वगैरह की टेबलेट भी चलती रहती है। अगर दोस्तों इसके बाद भी दिक्कत हो रही है तो आप डेरीफाइलिन का इंजेक्शन वगैरह भी लगा सकते हैं, सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो। कई बार भी अगर ज़्यादा दिक्कत हो जाती है cuff वगैरह की तो हम जेंटाडेक्सा वगैरह का भी इंजेक्शन लगा सकते हैं और दे भी सकते हैं। और साथ ही साथ अगर दोस्तों फिर भी कंट्रोल नहीं हो रहा है, इसके बाद भी खांसी ज़्यादा आ रही है, तो हम बूडा कोर्टिन की वगैरह की पफ दे सकते हैं, यानी कि भाप दे सकते हैं। छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़े को भी दे सकते हैं। ये अलग अलग डोजें आती है कि छोटे को कौन सी भाप देनी है, बड़े को कौन सी भाप देनी है, अलग अलग डोज होती है। और अनेक प्रकार के इसमें पफ आते हैं, जैसे अस्थालिन हो गया, बूडा कोट हो गया, लिवोलिन हो गया। और साथ ही साथ अगर दोस्तों ज़्यादा दिक्कत हो रही है अस्थमा के पेशेंट को, फिर भी खांसी नहीं रुक रही, तो हम उसको इनहेलर वगैरह से कंट्रोल करते हैं, यानी कि उनको इनहेलर वगैरह देते हैं। इनहेलर अनेक अलग अलग आते हैं, होराकोट, बूडा कोट और अलग अलग आते हैं जो कि अलग अलग कंपनियों के हैं और अलग अलग आते हैं। ज़्यादातर तो इनहेलर सिप्ला के ही आते हैं और बढ़िया रेट में सिप्ला के ही आपको अवेलेबल पाएंगे मार्केट में और ज़्यादा यही मिलेंगे। और इनहेलर से अगर कंट्रोल नहीं होता तो उसके बाद आपको डॉक्टर से इमरजेंसी ट्रीटमेंट कराना ही पड़ेगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में हमें बता सकते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो।